Hi everyone, very good evening. This is Ashwin from Competitive English with Ashwin sir. बहुत लंबे समय से ये बार बार रिक्वेस्ट आ रही थी, डिमांड आ रही थी कि सर कुछ ग्रामर का भी कंटेंट हो जाए, कुछ ग्रामर के भी वीडियोस हो जाएं, क्योंकि लगातार back to back reading comprehension, vocab, fillers, इन्हीं के वीडियोस लगातार आ रहे थे। तो बार बार ये रिक्वेस्ट मेरे तक आ रही थी कि सर कुछ ग्रामर के भी वीडियोस हो जाएं, दो चार दस सेशंस ग्रामर के भी हो जाएं। तो चलिए आपकी बात को ध्यान में रखते हुए मैंने ये फाइनली डिसाइड कर लिया है कि हाँ, अब कुछ ग्रामर के भी वीडियोस होंगे और शुरुआत हम इस सीरीज़ की, इस पूरे घटनाक्रम की शुरुआत हम conjunctions वर्सेस Preposition से करेंगे। आप इसे कई तरीके से समझ सकते हैं, ये सेशन और आने वाले कुछ और सेशंस, क्योंकि जो कंटेंट मैं आज आपको इस सेशन में पढ़ाऊंगा वो यही ओवर नहीं हो जाएगा, ये अगले तीन चार और दिनों तक चलेगा। बैक टू बैक मैं सेशंस डालूंगा, लगातार मैं वीडियोस आप तक लेके आऊंगा ताकि जो भी हमने शुरू किया आज तो वो जल्द से जल्द ओवर भी हो जाए, वो सीरीज कहीं से टूटे ना। तो हम जो कुछ भी पढ़ेंगे अभी कंजंक्शन और Preposition से रिलेटेड, उसे आप ये कह सकते हैं कि ये conjunctions और prepositions के बीच का डिफरेंस है, और आप चाहे तो ये भी कह सकते हैं कि ये conjunctions और prepositions के बीच का म्यूचुअल अग्रीमेंट है, रिलेशनशिप है। आप चाहे तो ये कहें कि ये डिफरेंसेस हैं, जो भी मैं बताऊंगा अभी आगे वाली स्लाइड्स में conjunctions और prepositions को लेकर। चाहे तो आप ये कहें कि वो conjunctions और prepositions के डिफरेंसेस हैं, और चाहे तो आप ये कहें कि जो काम कंजंक्शन करता है उसी काम को Preposition कर सकता है, थोड़ा सा अलग तरीके से। तो ये इनके बीच की सिमिलरिटी भी हो सकती है और आप इसी बात को इनके बीच का डिफरेंसेस भी कह सकते हैं। चलिए आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको क्लियर कर दूं कि मैं आज के सेशन में और आने वाले तीन चार और सेशंस जो भी मैं कॉन्सेप्ट पढ़ाऊंगा, मैं उसमें आपको conjunctions और prepositions नहीं पढ़ा रहा। Prepositions एक अलग चैप्टर है, conjunctions एक डिफरेंट चैप्टर है। जब इनके डेडिकेटेड वीडियोस आएंगे तो आपको conjunctions और prepositions के बारे में पता चलेगा। अभी conjunctions का Preposition से और Preposition का कंजंक्शन से क्या रिलेशन है ये बताया जाएगा, और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इनफैक्ट अलग-अलग पढ़ने से ज़्यादा मज़ा है इस तरीके से जिस तरीके से मैं आपको बताने जा रहा हूं। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को और जानते हैं कि क्या कुछ मैंने रखा है आप सभी के लिए इन टुडे सेशन।
सामने स्लाइड आप सभी को दिख रही है, उसके टाइटल को पढ़िए, सारी कहानी यहीं पर है, prepositions and their conjunctions. Generally आप ये बात नहीं सुनते हैं कि prepositions और उन्हीं के conjunctions. देखिए, आप एक Preposition रखते हैं, मान लीजिए एट को पकड़ते हैं, एट एक Preposition है, पूछिए अपने आप से क्या इसका कोई कंजंक्शन है, किसी और से पूछ के देख लीजिए, कोई जवाब नहीं इसका। सर ये सवाल ही नहीं है। अगर कोई आपसे पूछता है भाई एट एक Preposition है, टेल मी इट्स कंजंक्शन, तो आप उसके सवाल को इंटरटेन ना करिए, क्योंकि वो सवाल ही नहीं है, उसका कोई कंजंक्शन होना ही नहीं है। यही वास्तविकता है। जनरली prepositions के conjunctions नहीं होते और ना ही conjunctions के prepositions होते हैं। दोनों के मकसद अलग-अलग होते हैं, दोनों के फंक्शंस अलग-अलग होते हैं। कभी ये पूछा ही नहीं जाता, कभी इन चीज़ों का जिक्र ही नहीं किया जाता है प्रायः कि कंजंक्शन का कोई Preposition भी हो सकता है क्या, या Preposition का कोई कंजंक्शन भी हो सकता है क्या। लेकिन जब Preposition अपने कंफर्ट जोन से बाहर आता है, या जो Preposition के बेसिक यूजेस हैं, अगली स्लाइड में मैं उन पे भी चर्चा करूंगा, हाँ, पर उससे पहले जो मैं अभी समझा रहा हूं उसको सुनिए। तो जब Preposition अपने बेसिक यूजेस से, कंफर्ट जोन से बाहर आएगा, तो मजेदार बात आएगी, prepositions के conjunctions भी हो सकते हैं। देखिए, एक तरफ prepositions, एक तरफ कंजंक्शन से लिखा है वाइल, Preposition है। अब इसी वाइल को आप चाहें तो कंजंक्शन बना सकते हैं। कैसे, ये जानने के लिए आगे की स्लाइड में दिया गया कैसे, इसी का जवाब तो आगे हम ढूंढेंगे। फिर लिखा है because of, Preposition है, ऑफ को हटा दिया, बचा because, conjunction. अच्छा ये बताइए, मान लीजिए शक्ल बदल गई, because of का ऑफ हटा दिया because, लेकिन because of कारण की बात करेगा, because भी तो कारण की ही बात करेगा, तो मकसद तो वही है ना। तो फिर मकसद वही है, काम करने का तरीका अलग-अलग होगा। अब देखिए, बिफोर कभी Preposition तो कभी बिफोर कंजंक्शन हो जाएगा, आफ्टर Preposition भी है और यही आफ्टर कभी यूज में कंजंक्शन हो जाएगा। और सबसे बढ़िया और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग, आप इसे मोस्ट चैलेंजिंग भी कह सकते हैं। मैं तो चाहूंगा कि आप इसे मोस्ट चैलेंजिंग ना बोल करके मोस्ट इंटरेस्टिंग कहें कि डिस्पाइट और इन स्पाइट ऑफ prepositions हैं। जनरली आपसे कोई पूछे अच्छा कुछ prepositions मुझे बताइए, तो आप क्या बोलेंगे? At, on, for, from, with, to, in, यही तो बोलेंगे। क्या आप कह देंगे अच्छा Preposition चाहिए डिस्पाइट है, Preposition चाहिए इन स्पाइट ऑफ है, Preposition चाहिए आपको because of है? नहीं सर, अलॉन्ग विद है Preposition, टुगेदर विद है। मुझे उम्मीद है कि आप ऐसी बात नहीं करेंगे। आप एट बोलेंगे, ऑन बोलेंगे, फॉर बोलेंगे, विद बोलेंगे, फ्रॉम बोलेंगे, टू बोलेंगे, इन सबको बोलेंगे, लेकिन इन्हें नहीं बोलेंगे। पर ये होते हैं। तो क्या है कि डिस्पाइट और इन स्पाइट ऑफ prepositions हैं।
और जो इनके conjunctions हैं उनके चेहरे पूरी तरीके से बदल गए हैं, दो और ऑल्दो, ये हैं इनके conjunctions. बड़ी विचित्र बात है, पर यही सच्चाई है कि डिस्पाइट और इन स्पाइट ऑफ को जब conjunctions के तरीके से यूज़ किया जाता है तो उनके चेहरे बदल जाते हैं और बदल करके दो और ऑल दो हो जाते हैं। This session is going to be very very interesting, यकीन मानिए आप मेरी बात का। हाँ, तो आप बहुत ध्यान से मेरी हर एक चीज़ को समझिएगा। एक छोटी सी बात है, जब आप ऑनेस्टी जो कि एक नाउन है से ऑनेस्ट यानी उसके एडजेक्टिव में जाते हैं और उस ऑनेस्ट से ऑनेस्टली यानी उसका एडवर्ब बनाते हैं, तो क्या मीनिंग में बहुत बड़ा बदलाव हो जाता है? नहीं। ऑनेस्टी जो कि नाउन है ईमानदारी, ऑनेस्ट जो कि इसी का एडजेक्टिव है ईमानदार, ऑनेस्टली जो कि इसी एडजेक्टिव का एडवर्ब है ईमानदारी पूर्वक, अर्थ तो लगभग वही है। कहीं क्या ईमानदारी से बेईमानी भी आ गया? नहीं ना। तो जब prepositions के ही conjunctions बनेंगे, <coughs> एक्सक्यूज मी, तो सर मीनिंग काफी हद तक एक जैसा ही रहेगा, काम करने के तरीके बदल जाएँगे लेकिन पर्पस काफी हद तक एक जैसा ही रहेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और जो हम आपको वास्तव में सिखाना चाहते हैं आज के इस सेशन में और अगले दो तीन सेशन में, चूंकि ये एक सीरीज है जिसे दो तीन सेशंस तक कंटिन्यू किया जाएगा तब जाके ओवर हो पाएगी। चलिए शुरू करते हैं इसे। इससे पहले कि हम conjunctions और prepositions दोनों को साथ-साथ पढ़ें, दोनों के एक जैसे यूजेस देखें, उससे पहले हम आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर देते हैं कि what do we mean by conjunctions and what do we mean by preposition, where should we use a conjunction and where is a preposition required, क्या, अ, कहाँ कंजंक्शन आता है और कहाँ preposition आता है। बेसिक बातें मैं आपको बता दूं। जैसे शुरू के दो एग्जांपल्स यूज ऑफ conjunctions पे बेस्ड हैं। पहला एग्जांपल देखिए, both Ayansh and Sudhanshu are engineers. इन दोनों इस सेंटेंस में जो आप अयांश और सुधांशु के बीच में जो एंड लगा देख रहे हैं सर, ये एंड एक कंजंक्शन है और क्या कर रहा है, अयांश और सुधांशु इन दोनों व्यक्तियों को आपस में जोड़ रहा है। देखिए कंजंक्शन को हिंदी में संयोजक कहते हैं। इसका कार्य है दो वस्तुओं, दो व्यक्तियों अथवा दो घटनाक्रमों को आपस में बांधना, जोड़ना। दो व्यक्तियों को कभी जोड़ना, जैसे राम एंड श्याम, ये दो व्यक्ति हो गए, एंड नाम के कंजंक्शन ने जोड़ दिया। हाँ, और कभी दो वस्तुओं को जोड़ना, जैसे पेन और पेंसिल, पेन और पेंसिल, पेन पेंसिल दो वस्तुएं हो गई, इनके बीच में ओ आर और नाम का कंजंक्शन लग गया। और कभी-कभी दो घटनाक्रमों को जोड़ना, जैसे दूसरा एग्जांपल पढ़िए, I have decided to join the Indian armed forces. मैंने ये तय किया है कि मैं भारतीय आर्म्ड फोर्सेस में जाऊंगा, इंडियन आर्म्ड फोर्सेस को ज्वाइन करूंगा। When I grow young, जब मैं जवान हो जाऊंगा। यहां पर जो व्हेन देख रहे हैं ना, it is a conjunction, और ये दो व्यक्तियों अथवा दो वस्तुओं को नहीं जोड़ रहा, ये दो घटनाओं को जोड़ रहा है। इनफैक्ट दो परिस्थितियों को जोड़ रहा है। एक परिस्थिति है कि मैं इंडियन आर्म्ड फोर्सेस को ज्वाइन करूंगा और दूसरी परिस्थिति है कि मैं यंग हूंगा। तो इन दो क्लॉजेस को अगर आप ग्रामेटिकल एस्पेक्ट में देखें तो ये जो व्हेन है ये दो अलग-अलग क्लॉजेस को कनेक्ट कर रहा है। सरल भाषा में कह सकते हैं कि दो अलग-अलग कार्यों को, दो अलग-अलग घटनाओं को आपस में कनेक्ट कर रहा है। तो ये है कंजंक्शन का मकसद कि दो व्यक्तियों को आपस में बांधिए, दो वस्तुओं को आपस में बांधिए या दो घटनाक्रमों को आपस में बांधिए। अब फटाफट हम prepositions के बारे में समझ लेते हैं कि जनरली prepositions का क्या काम होता है। पहला example, let's meet at 10 PM, let's meet at 10 AM। इसमें एट नाम जो देख रहे हैं, एट वर्ड जो देख रहे हैं, it is a preposition, और ये 10 AM जो कि टाइम है इसको कनेक्ट कर रहा है। यही Preposition का काम है। Sir generally preposition does two things, one it talks about time, two it talks about place. Generally preposition दो काम करता है, एक समय की बात करेगा या फिर स्थान की बात करेगा। When you said let's meet at 10 AM, 10 बजे मिलेंगे, तो ये जो 10 AM है it is a time जिसे एट नाम का Preposition कनेक्ट कर रहा है। Example number 2, the marriage shall be held on Monday, शादी जो है मंडे को होगी। यहां पर Preposition ऑन आया है और ये भी क्या कर रहा है, एट के जैसे ही टाइम को ही जोड़ रहा है। एट ने 10 AM टाइम को पकड़ा है और ऑन ने मंडे को पकड़ा है। तो आपने इन दो एग्जाम्पल्स में क्या देखा कि Preposition टाइम को कनेक्ट करता है, चाहे वो एट 10 AM हो या फिर ऑन मंडे हो। तीसरे और चौथे एग्जाम्पल्स में देखिए, the book is on the table, किताब कहाँ है, टेबल पर है, टेबल सर प्लेस हो गया। क्यों? क्योंकि अगर आप सवाल करें कहाँ से, तो जो भी आपको आंसर मिलेगा वो प्लेस हो जाएगा। जब आप सवाल करेंगे कब से, तो फिर आपको जो भी जवाब मिलेगा वो टाइम होगा। अगर आपका क्वेश्चन कहाँ से आ रहा है तो जो जवाब मिल रहा है वो प्लेस है। कहाँ है किताब, टेबल पर है, तो ऑन ने प्लेस को कनेक्ट कर लिया। The manager is in the cabin, manager कहाँ है, केबिन में है। कहाँ है, केबिन में है। कहाँ से प्लेस मिला, तो इन ने भी प्लेस को जोड़ लिया। तो क्या देखा आपने कि prepositions बेसिकली दो काम करते हैं, जो कि मैंने आपको बताया, प्लेस को कनेक्ट करना और कभी-कभी टाइम को कनेक्ट करना। तो दोनों के कार्यशैली अलग है। conjunctions जहां, जहां दो वस्तुओं, व्यक्तियों अथवा घटनाओं को जोड़ता है, वहीं Preposition जोड़ने का काम ही नहीं करता। Preposition तो प्लेस और टाइम की बात करता है, सेंटेंस के बाकी हिस्से से कभी प्लेस को और कभी टाइम को रिलेट करने का प्रयास करेगा। अब अगली स्लाइड जो है, that slide is going to be very important, क्योंकि वहीं पर हम आपको बताएंगे कि सिमिलर नेचर ऑफ जॉब कैसे परफॉर्म की जाती है, एक ही जैसा काम हम कैसे conjunctions और Preposition से करते हैं।
सामने स्क्रीन पे जो कुछ भी लिखा है ध्यान से देखिए। जो पहली हेडिंग है वाइल एज कंजंक्शन और नीचे हेडिंग क्या लिखी है वाइल एज अ Preposition. मतलब पहले हम वाइल को कंजंक्शन के जैसे यूज करेंगे, फिर इसी वाइल को Preposition के जैसे यूज करेंगे। पहला एग्जाम्पल वाइल का पढ़िए एज अ कंजंक्शन वाला, ध्यान से देखिएगा। द ड्राइवर फेल अस्लीप, ये जो फेल अस्लीप है इसका मतलब है सो जाना। फॉल अस्लीप एक फ्रेज है जिसका मतलब ही होता है सो जाना। तो ड्राइवर फेल अस्लीप, ड्राइवर सो गया। वाइल जिस वक्त, जिस दौरान, वाइल का मतलब यही होता है जिस वक्त, जिस दौरान, जिस समय के दौरान, ये सारे अर्थ होते हैं। He was driving the car, जिस वक्त वो कार को चला रहा था, तो उसी वक्त ड्राइवर को झपकी आ जाती है, वो सो जाता है। क्या मीनिंग है? The driver fell asleep while he was driving the car, जिस वक्त वो कार को ड्राइव कर रहा था। इसमें जो वाइल है वो कंजंक्शन है, ये मैं कह रहा हूं, आप कैसे जानेंगे अभी पता चल जाएगा। अब आप इसी बात को सीधे देखिए Preposition में कैसे लिखा गया है। उसी सेंटेंस को Preposition में भी देखिए, द ड्राइवर फेल अस्लीप, इतना पार्ट सेम है, वाइल भी लिखा हुआ है, आगे के पार्ट में चेंजेस कर दिए गए हैं। जहां पर he was driving the car था, अब वहां पर केवल ड्राइविंग द कार है। क्या-क्या गायब कर दिया है हमने? ही को और वॉज को। जिस ही और वॉज को हमने गायब किया है वो ही सब्जेक्ट था और वॉज ऑक्सिलरी वर्ब थी। आप शायद समझ गए हो और शायद ना भी समझे हो। हमने ये किया है कि जो while he was driving the car, जो कि एक सेंटेंस था, हमने इसी घटनाक्रम से सेंटेंस का दर्जा छीन लिया है। अभी जो हम बात कह रहे थे in the form of sentence, while के बाद जो he was driving the, देखिए अपना, अपने आप ऊपर नीचे देखते रहिए सर समझाने के लिए, है ना। कभी मैं ऊपर की बात करूंगा, कभी नीचे के सेंटेंस की बात करूंगा, तो आप फटाफट स्विच करते रहिए। जब हम कह रहे हैं while he was driving the car, तो वाइल के बाद जो he was driving the car था, it was a sentence, it is a sentence, और सेंटेंस को जो कनेक्ट कर रहा है वाइल, वो कंजंक्शन है। और जब इसी बात को हम कहेंगे इन अनदर वे, दूसरे तरीके से, और उस तरीके में हम सेंटेंस को किल कर देंगे। इस स्ट्रक्चर का कंटेंट रखेंगे पर उस कंटेंट को सेंटेंस की फॉर्म में नहीं रखेंगे। बात हम वही बोलेंगे, बात तो यही कही जा रही ना कि वो कार चला रहा था, हम अभी भी वही बात कहेंगे पर इस बात को कहने का तरीका बदल देंगे। अब हम इसे एक वाक्य के तरीके से नहीं कहेंगे, ये नहीं कहेंगे कि वह कार चला रहा था। जब आपने कहा वह कार चला रहा था, इट इज अ सेंटेंस। लेकिन आप अगर ये कह दे कार चलाते समय, कार चलाने के दौरान, तो कार चलाते समय अब सेंटेंस का दर्जा छिन गया, वाइल ड्राइविंग द कार। मैं आपको बहुत ही इजी लैंग्वेज में बता चुका हूं बात पूरी, फिर से सुन लीजिए। अगर आप कंजंक्शन की जगह Preposition लगाना चाहते हैं फॉर सेम पर्पस, क्योंकि दोनों एग्जाम्पल्स कहना एक ही बात चाहते हैं सर, यही मेरा पर्पज है कि पर्पज ना चेंज हो कहीं से, इंपैक्ट ना चेंज हो, जो हम कंजंक्शन के थ्रू हासिल कर रहे हैं उसी को हम Preposition के थ्रू हासिल करें। दोनों बार हम एक ही बात को कहें लेकिन तरीका बदल जाए। हाँ, तो while he was driving the car, यहाँ वाइल कंजंक्शन है क्योंकि he was driving the car एक सेंटेंस है, और वाइल ड्राइविंग the car का वाइल Preposition है क्योंकि driving the car it is not a sentence. Sentence की मिनिमम परिभाषा क्या होती है sir? There should be a subject, there should be a verb. Minimum definition of sentence is that there should be a subject. ठीक, अब सर जब सब्जेक्ट होगा तो प्राय वर्ब भी होती है। तो ये तरीका है कंजंक्शन से Preposition में या Preposition से कंजंक्शन में जाने का, हाँ, कि आप कुछ भी लिखें अगर वो सेंटेंस की शक्ल में नहीं है तो जो कनेक्ट कर रहा है वो Preposition है, और अगर उसी चीज को सेंटेंस की शक्ल में लिख दें तो जो भी कनेक्टर है वो कंजंक्शन है। एग्जाम्पल नंबर टू देखिए, अगर आपको पहला समझ में आ गया होगा तो एग्जाम्पल नंबर टू तो बहुत इजीली समझ में आ जाएगा। While he was talking to the media persons, जिस वक्त वो मीडिया वालों से बात कर रहा था, the secretary kept answering phone calls. इसी बीच में जो सचिव थे वो फोन कॉल्स को भी आंसर दे रहे थे, मतलब मीडिया वालों के सवालों का भी जवाब दे रहे थे, बीच-बीच में कुछ फोन कॉल्स भी आ रही थी तो उनको भी अटेंड कर रहे थे। अब ये वाइल कंजंक्शन है क्योंकि he was talking to the media persons, it is a sentence. और इसी स्ट्रक्चर को जब नीचे लिखा गया है तो हमने वाइल के बाद सीधे टॉकिंग लिख दिया, he was को हटा दिया, ही हटा दिया यानी सब्जेक्ट हटा दिया, वॉज हटा दिया यानी कि ऑक्सिलरी वर्ब हटा दी, सीधे हमने मुद्दा रख लिया talking to the media persons. ये है from conjunction to Preposition, conjunction से Preposition में जाने का रास्ता या Preposition से कंजंक्शन में जाने का रास्ता, कि जो भी आप काम करें वो वाक्य की शक्ल में नहीं होना चाहिए, तब तो Preposition है कनेक्टर, और अगर वाक्य की शक्ल में हो गया in the form of sentence और in the form of clause. देखिए बहुत ग्रामेटिकल एस्पेक्ट से अगर मैं आपको कुछ भी पढ़ाऊंगा सो वो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा समझना, इसीलिए एक सरल भाषा में समझना जरूरी है। सरल भाषा में मैं इसीलिए आपको सब कुछ बता रहा हूं। तो ये है कंजंक्शन और Preposition के बीच का सर डिफरेंस। मैं तो कहूंगा सर आप इसे डिफरेंस ना कहें बल्कि कंजंक्शन और Preposition के बीच का रिलेशन, उनके बीच की अच्छी वाली अंडरस्टैंडिंग, कि कभी कंजंक्शन वही काम करता है जो Preposition कर सकता है, या और ये बात समझिए सर, इसमें विन विन सिचुएशन Preposition के लिए है। महान काम कंजंक्शन नहीं कर रहा है यहाँ, कंजंक्शन का यही काम है टू कनेक्ट। जो बड़ा काम है, जो महान काम कर रहा है वो Preposition कर रहा है। Preposition अपने कंफर्ट जोन से बाहर आ रहा है। Preposition के लिए कंफर्ट जोन क्या है कि वो टाइम और प्लेस की बात करे, तो उससे बाहर हट के वो सिचुएशन की बात कर रहा है, घटनाक्रम की बात कर रहा है। तो ये विन विन सिचुएशन या जो अपर हैंड है या फिर जो जीत है यहाँ पर वो Preposition की है। जो ब्रॉडनेस ऑफ यूजेस है वो कंजंक्शन में नहीं बल्कि Preposition में है। उम्मीद है मेरा प्रयास आप सभी को जरूर समझ में आया होगा। अगली स्लाइड में हम इसी काम को दूसरे वर्ड के सहारे करेंगे। अगर ये समझ में आ गई है तो अगले स्लाइड में हमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाना पड़ेगा। अब देखिए इस स्लाइड में ऊपर लिखा है because of Preposition, नीचे लिखा है because conjunction. एक मैं छोटी सी हेल्प आपकी कर रहा हूं। आप सब जानते हैं that of is a Preposition, तो मैं बता रहा हूं सर अगर ऑफ Preposition है तो जिन जिन वर्ड्स में ऑफ जुड़ जाएगा वो सब के सब या तो Preposition हो जाएंगे या प्रेपोजिशनल फ्रेज हो जाएंगे। जैसे because में ऑफ लग गया तो because of Preposition हो गया। अब जैसे इंस्टेड ऑफ होता है, सुना होगा आप लोगों ने, इंस्टेड ऑफ, ऑफ लगता है वो भी Preposition हो गया। इन स्पाइट ऑफ होता है, ऑफ लगता है इन स्पाइट में तो वो भी Preposition हो गया। और सुनिए जैसे W I T H with एक Preposition है, तो अब ये विद जहां जहां लगेगा, जिसमें जिसमें लगेगा सब Preposition हो जाएगा। जैसे अलॉन्ग विद, ये भी Preposition हो गया, अलॉन्ग में विद लगा Preposition हो गया। जैसे टुगेदर विद, ये भी Preposition हो गया। जैसे विद इन हो गया, विदाउट हो गया, तो ये भी Preposition हो गया। तो ये सब तरीके हैं सर। जब विद Preposition है तो विद से बने सारे स्ट्रक्चर्स Preposition होंगे, चाहे वो अलॉन्ग विद हो, टुगेदर विद हो, विद इन हो या विदाउट हो। जब ऑफ एक Preposition है तो जहां जहां ऑफ लगेगा सब Preposition हो जाएगा, चाहे because of हो, चाहे इंस्टेड ऑफ हो या चाहे फिर इन स्पाइट ऑफ हो। चलिए because of Preposition है, अब इसमें तो आपको कोई शक नहीं रह गया क्योंकि ऑफ लगा हुआ है और because एक कंजंक्शन है, जब ऑफ हटा देंगे। और पूरी कहानी मैं पिछली स्लाइड में आपको बता ही चुका हूं, तो एक तरीके से जो कॉन्सेप्ट आपने पीछे वाली स्लाइड में पढ़ा था ये उसका रिवीजन हो जाएगा, हाँ, ताकि आप और बेहतर जान जाए सब कुछ। पढ़िए पहला example, he lives in penury. Penury का मतलब गरीबी से हो सकता है, पावर्टी से हो सकता है, जब पैसों की तंगी हो तो वो गरीबी में रहता है। अब now because of his extravagance, extravagance का मतलब है जब आप बहुत ज्यादा पैसे खर्च करें, तो इस आदत की वजह से, इस आदत के कारण वो अब जो है वो गरीबी में रहता है। मैं नहीं चाहता कि आप इस बात को समझें, लेकिन फिर भी सुन लीजिए। Because of की हिंदी होती है के कारण और because की हिंदी होती है क्योंकि।
मैं नहीं चाहता कि आप ये कहें कि जब हम के कारण बोलेंगे तो Preposition हो जाएगा, क्योंकि बोलेंगे तो कंजंक्शन हो जाएगा। नहीं, मैं चाहता हूं आप सर सिंसियर होकर के समझदारों वाली बात करें, है ना, यूजेस के आधार पर इस बात को जस्टिफाई करें, हिंदी के आधार पर नहीं कि के कारण Preposition, क्योंकि कंजंक्शन। यही बात थी तो पीछे जब वाइल आया था तो जहां पर वाइल मैंने बोला था के समय, मेरी बात आप समझ रहे, के समय, तो उसको कह दीजिए Preposition, और जब मैं कह रहा था वाइल के लिए जिस वक्त, तो उसको कह दीजिए कंजंक्शन। लेकिन ये बेहतर नहीं बात है, आप यूजेस के आधार पर समझिए। फिर से देखिए, he lives in penury now because of his extravagance, बहुत अधिक खर्चीले स्वभाव की वजह से के कारण आज वो गरीबी में रह रहा है। Because of के बाद जो आपने his extravagance लिखा है, क्या ये his extravagance आपको कोई सेंटेंस नजर आ रहा है? नहीं ना सर, सेंटेंस है तो इसके बाद वर्ब कहाँ है? अगर ये सब्जेक्ट आपको लग रहा सर ये सब्जेक्ट है ही नहीं, ठीक है, ये सेंटेंस नहीं है कहीं से। अब इसी बात को उठाइए और कंजंक्शन में जाइए, पढ़िए example, he lives in penury now because of हटा दिया गया, खाली because रखा गया। अब his extravagance, इसी बात को, इसी उद्देश्य को नए तरीके से कहा जा रहा है। ही वंस एंजॉयड एक्स्ट्रावैगेंस, इसमें ही सब्जेक्ट है, एंजॉयड वर्ब है, एक्स्ट्रावैगेंस ऑब्जेक्ट है। When we have a subject, when we have a verb, when we have an object as well, it is nothing but a clause, it is nothing but a sentence. तो अब वही बात सेंटेंस की शक्ल में आ गई। तो क्या देखा आपने, because of Preposition है और because conjunction है। अच्छा, दोनों का मकसद सर सेम है, आप सोचिए, दोनों का मकसद सेम है। जो because of कर रहा था वही because कर रहा, तरीका बस बदल रहा है। जैसे आप कहें कि कानपुर जा रहे यात्रीगण, और फिर आप कहें जो यात्री कानपुर जा रहे हैं, बात तो एक ही है ना सर, बात को कहने के तरीके दो हो सकते हैं। फटाफट एग्जाम्पल नंबर टू देखिए, the insolvent businessman had to dispose of, कहीं लिख लीजिएगा, एक तो डिस्पोज का मतलब बेच देना होता है और दूसरी बात डिस्पोज के बाद ऑफ नाम का Preposition आना बहुत जरूरी है। अगर इस ऑफ को नहीं लिखेंगे या इस ऑफ के प्लेस पे ओ डबल एफ वाला ऑफ लिख देंगे तो आप गलत हो जाएंगे। मेक श्योर कि डिस्पोज के बाद आप ऑफ लगाएं और सिंगल एफ वाला ही ऑफ लगाएं। तो इंसॉल्वेंट मतलब कमजोर हो गया, जो जिसका दिवालिया निकल गया हो ना, जिसके पास पैसे ना हो अब देने को, तो उस बिजनेसमैन को had to dispose of his personal assets, उसे अपनी व्यक्तिगत पूंजी को भी बेचना पड़ा because of a huge loss in business, क्योंकि उसके बिजनेस में बहुत बड़ा लॉस हो गया था उसके कारण। अब because of के बाद जो a huge loss in business आप दे रहे हैं, ये रीजन है, पर क्या ये reason in the form of sentence है? Is it? Tell me. No, it is not. जो रीजन आप दे रहे हैं a huge loss in business, it is not in the form of sentence, यही है Preposition. और जब इसी रीजन को a huge loss in business को in the form of sentence आप दिखा दें जैसा कि हमने नीचे किया है, तो वो कंजंक्शन हो जाएगा। पढ़िए ना सर, पढ़िए, सीधे उसी पार्ट को पढ़िए। Because of को हटा दिया, खाली because को रखा गया। He suffered, he suffered, he sir subject हो गया, सफर्ड वर्ब हो गया, a huge loss in business subject और सॉरी ऑब्जेक्ट हो गया। लो बात बन गई। He suffered a huge loss in business, it is a sentence जिसका ही सब्जेक्ट है, सफर्ड जिसकी वर्ब है, a huge loss in business जिसका ऑब्जेक्ट है। इस स्ट्रक्चर को कनेक्ट करने वाला जो because है वो एक कंजंक्शन हो जाएगा, ठीक है ना सर। तो हमने ये आपको समझाने की कोशिश की। हमने इतनी देर में बार-बार आपको हम ये बताना चाह रहे हैं कि जिस कार्य को हम Preposition से कर सकते हैं उसी कार्य को कई बार हम कंजंक्शन से भी कर सकते हैं, या फिर जो कुछ भी हम कंजंक्शन की मदद से कह सकते हैं, जैसा सेंटेंस हम with the help of conjunction form कर सकते हैं, वैसी ही बात, वैसा ही उद्देश्य पूरा हो सकता है with the help of preposition. तो conjunctions और prepositions में डिफरेंसेस तो तमाम हो सकते हैं, दोनों का अलग-अलग मकसद हो सकता है, पर दोनों का एक मकसद हो सकता है, they can perform similar job. ये बात हमने आज आपको समझाने की कोशिश की। ये इस सीरीज का पहला लेक्चर था। तो आज के इस सेशन में इतना ही। सर ये एक सीरीज है जिसे कंटिन्यू किया जाएगा। I do not know कि अभी दो तीन चार कितने और सेशंस लगेंगे, पॉसिबली दो से तीन और सेशंस आपको चाहिए होंगे। हाँ, तो आज का सेशन इतना ही। कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएँ, और अगर आपको कुछ हल्का फुल्का कम समझ में आया तो आप इसे दोबारा देख लें, और अगला जो वीडियो आएगा उसमें आपको और इसी चीज़ को जब समझाया जाएगा तो और ज़्यादा समझ में आएगा। चलिए अपना अपना ध्यान रखिए, stay at home, stay safe. अभी के लिए good night, bye bye, take care, see you tomorrow.